आपने यूटूब चैनल एमेलम घ्यानी ग्यान पर दोस्तों आज के सीविद्या में हम बात करते हैं कि जालाइफिस्टाइल की अपनी आइडी को हम यहामे कैसे रेश्टर करते हैं कैसे हमें साइन अप करेंगे और किस तरीके से हम अपने एड वाच करेंगे तो क्योंकि जैसा कि आपको पता होगा कि जालाइफिस्टाइल ने अपने डेमो एप सुरू कर दिये हैं तो उसके लिए किस तरीके से हम यहाँ पर अपना आईडी बनाते हैं तो आईए जानते हैं आज की इस वीडियो में पर वीडियो सुरू करने से पहले छोटी सी डिपक सारी हासल कर सके तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं और जानते हैं कि हम एपना रेशिट कैसे करते हैं और किन बातों का ध्यान अपना पड़ता है तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूँं कि एपनी आईडी जालाइफिस्टाइल में बना लेनी हैं अगर आ पहले हम उपन कर लेंगे जाला इविस्टाइल की साइट को अगर आपके पास अपना लिंक है तो लिंक से ओपन कर सकते हैं नहीं तो आप सीज़ा साइट खुलिए और वहाँ पर ये साइट में दी गई तीन लाइनों पर आप क्लिक किजिए यहाँ पर और आप देख रहे हो यहाँ पर बटन आएगा लॉगिन का अगर आपकी आईडी क्रियेट है तो अब लॉगिन पर क्लिक करेंगे वहीं नहीं तो साइन अप पर क्लिक करेंगे तो मैं लॉगिन पर क्लिक कर देता हूँ तो मैंने अपना username password यहाँ पर भर दिया है दोस्तों आपको यहाँ पर वीडियो मिलेगी सारी बगयर username के साथ आप इसको किसी के साथ भी share कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर जल्दी से username भर चुका हूँ और यहाँ पर login पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका खुल जाएगा dashboard जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको यह लेकर जाएगा यह.com तो यह मैं यहाँ पर पहुच चुका हूँ यह.com पर login पेस पर अगर आप यहाँ पर directly आएंगे तो कुछ अलग तरीके का page open होगा तो फिलाल तो मैं यहाँ पर आपने जालाइफ इस्टाइल से बनाय हुए हैं तो मैं जल्दी से अपने username password यहाँ पे डाल देता हूँ इसरे नेम पासबर डालने के बाद यह submit पर click करेंगा दोस्तों आपको यहाँ पर click बिल्कुल नहीं करना है यहाँ पर click सिर्फ आपको submit पर click करना है तो जल्दी से कर देता हूँ तो दोस्तों बाद अपना आपके सामने कुछ इस त्रीके का पेज ओपन अजाएगा यहां पर आप अपना फर्स नेम भरेंगे अपना इमेल आईडी अपना मोईल नंबर भरेंगे उसके बाद यहां पर नेक्स पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहां पर कुछ और थोड़ी सी ट्राकी प्रोफा जन्डर भर देता हूं आप पर आयमन नट रोबोट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहां पर देख रहे होंगे रेइस्टर पर क्लिक कर देंगे और दोस्तों उससे पहले आप एक लाइन देख रहे होंगे कि I want to receive email communication from EHA अगर आप EHA से कोई भी email communication चाहते हैं तो इसको OK कर दीजिए नहीं तो इसको बंद कर दीजिए तो यहां पर OK का बटन है मैं इसको OK कर देता हूं और रेइस्टर पर क्लिक करता हूं तो रेइस्टर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास कुछ पैकेज का ये पेज़ खुल के आ जाएगा और दोस्तों यहां पर वीडियो ध्यान से देखिएगा तो यहीं पर अगर आप निकलती कर दी तो यह समझे आप अपनी अर्निंग को खतम कर सकते हैं तो इसलिए यहां पर ध्यान से देखिएगा दोस्तों आपके पास जो चूज पैकेज़ का पेज़ खुल के आए हैं यहां पर आपके पास दो आप्शन मिलेंगे यहां पर एक तो वैरिफाइ योरसल्फ इस टैन यूरो के साथ मिलेगा और द और आपनी अपटेट कर दि तो आपको फिरृ मिलेगी और नहीं जालाइस टॉरफ से जिरो यूरो वाले पर प्लिक करेंगे यहां पर कम्तेट करेंगे ID के लिए तो मैं continue यहाँ पर click कर देता हूं और इसके बाद जब हम free वाले पर continue करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके का एक box कुल के आएगा pop-up यहाँ पर आपका लिखा होगा by skipping verification you will be eligible for 33% of your earning until you pay for your PV मतलब जब तक आप अपना PV complete नहीं करेंगे मतलब personal verification नहीं करेंगे तब तक आपको सिर्फ और सिर्फ 33% earning ही आपको मिलेगी from the date of your PV you will be received 100% of earning और जब आपका PV complete हो जाएगा तो उस तरीक सी बाद आपको 100% earning आपको मिलने लगेगी तो इन future में आप अपना PV कर सकते हैं अभी आप फिरी में आप running कर लीजिए तो मैं यहाँ पर ok पर continue पर click कर देता हूँ continue पर click करने के बाद दोस्कों आपके पास यहाँ पर पूछा जाएगा tell your interests select 25 or more objects या topics that interest you तो मतलब यहाँ पर को इस दे रखी है इनको आपको select करना है minimum 25 को select करना है जिनसे आपको add देखने को मिलेंगे तो मैं जल्दी से यहाँ पर click कर देता हूँ कोई भी इनको future में आप change भी कर सकते हैं इसमें कोई वो नहीं है आप change कर सकते हैं जब चाहिए तर इनको change कर सकते हैं तो मैं जल्दी से यहाँ पर 25 टिकर देता हूँ और आप देख रहे होंगे दोस्तों यह circle यहाँ पर घुमता जा रहा है यह जब 25 टेगरी पूरी हो जाएगी तो यह उक्तो जाएगा और समिट पे क्लिक हो गया है अब हम go to dashboard पर जाएंगे और dashboard पर हमारे add शुरू हो चुके हैं दोस्तों इस तरीके से add आएंगे क्योंकि यह pilot project है यहाँ पर demo add शुरू हो चुके हैं जहाँ पर आप अपनी practice करते रहेंगे और दोस्तों आप से फ़क्से पहले request है कि अगर आप आप में sign up कर चुके हैं अपनी ID बना ली है तो आप रोजाना अपने add जरूर देखें क्योंकि एक जब pirate project है इसमें income आपको भले ही नहीं हो कि लेकिए इससे आपकी practice बनेगी और आपकी जो इहाँ site है आपकी ID है यह लगातर continue refresher में बनी रहेगी रेफ्रेस होती रहेगी तो आपको आगे चलकर add देखने में दिक्कत नहीं होगी जल्दी जल्दी से आपके add अपडेट हुआ करेंगे तो आप इसको अपने add जरूर complete कीज़े तो मैं यहाँ पर add देख रहा हूँ जल्दी समय add यहाँ पर complete कर देता हूँ दोस्तों यहाँ पर देखी आप देख रहे हैं यह अभी 11 इसके रहे गए हैं क्योंकि यह आपका पायट प्रजेक्ट था 15 जून से चल रहा है तो आज की तारीक है 18 जून तो यह चार्ट जो निकले हुए है add वो भी सारे add यहाँ पर आज complete हो जाएंगे तो डेली यहाँ पर लगबख दो से तीन अपडेट होते हैं add जो आपको यह दो वीक में आपको add सारे दिखा देंगे और आपकी practice हो जाएगी तो यहाँ पर आपको मैं आपको बता दूँ फिर से एक बार कि यहाँ पर जो भी add आप देखेंगे इनसे आपकी earning तो नहीं होगी बस यह तो दोस्तों इस तरीके से आप add देखते रहेंगे अपने और यहाँ पर जैसे add खत्म होगे आपके पास यहाँ पर लिख्या जाएगा कि आपने कितने add देखे हैं बस उसके बाद आपको यह सारा close कर देना है और next day फिर आपको इसी timing के बाद जिस timing आपने add देखे हैं अब कल भी आठ ठावर यानिकी नौ बाजे के बाद ही कली add मुझे फिर से दुबारा देखने हैं ताकि इसमें नए add एड हो जाएंगे यह add सारे watch हो गए देखे last add है यहाँ पे आप देख सकते है जीरो add remaining रह गया है अब उसके बाद कोई add नहीं है अब यह खत्म होने के बाद मुझे दिखाएगा मैंने कितने add यहाँ पर watch की हैं तो 13 add है दोस्तों यहाँ पर मैंने 13 add यहाँ पर देख लिए हैं और यह हमारे add complete हो गया है अब बस अब मुको इतना ही काम है आपको daily करना है दोस्तों login करना यहाँ में और आपको add यहाँ आपको watch करना है दोस्तों आप यहाँ पर जाये हैं और direct अगर आप गूगल पर यहाँ पर जाएंगे कैसे जाते हैं मैं आपको वह भी दिखा देता हूँ तो यहाँ से मैं इसको close कर दूँगा डायक्ट आप कैसे यहाँ पर जाएंगे गूगल तो गूगल खोलेंगे हम गूगल पर लिखेंगे इहाँ यहाँ लिखके search करेंगे तो आपको यहाँ पर पहली site मिल जाएगी eha.com तो यह site यहाँ पर इस तरीके से open जाती है अगर आप यहाँ पर जालाइत style में ID बना चुके हैं तो आप direct eha को खोल सकते हैं और बहाँ पर आप यह site में दी गई ती लाइन पर click करेंगे और यहाँ पर आप देखना है होगे login, sign up पर click नहीं करना है आपको login पर click करना है login पर click करेंगे, तो login पर click करेंगे, यह sign up पर पर click मत कीज़ेगा login पर click करेंगे, तो login पर हम click कर देते हैं आप पर, login पर click करने के बाद आप से दो चीज़ें पूछा जाएगा Advertiser है आपकी आप पर viewer है तो हम add देखने वाले है इसका मतना हम viewer है Advertiser नहीं है हम viewer पर click करेंगे तो viewer पर click कर देते हैं उसके बाद यहाँ पर आपका login मागेगा तो जैसा कि मैंने अभी आपको पहले पताया है इस वीडियो में कि आपको यहाँ पर आप मैं username या email address जालना है और अपना password दालना है username वही डालना है जो आपका Jalife में है बना हुआ जा लाइफ में जो आपका यूजर ना बना हुआ है सेन यहाँ पर आप डाल देंगे वहीं पर डाल देंगे login पर click कर देंगे और उसके बाद से जो मैंने आपको अब ही कुछ करके देट-पहले करके लिए तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही आगे की जनकारी के लिए मिलते है नास्र वीडियो में नई जनकारी के साथ तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार